दोस्तों, भारत के 75 वे गणतंत्र दिवस के लिए अमेरिका आउट और फ्रांस इन हो चुका है। आगामी गणतंत्र दिवस पर चीफ गेस्ट के तौर पर फ्रांस के राश्ट्रपती को मोदी जी द्वारा भेजा गया इंविटेशन एकसेप्ट कर लिया गया। पूरी डे बाइडेन को इन्विटेशन भेजा गया था। किन्तु रिपोर्ट के मुताबिक वजह से जो बाइडेन भारतिये गणतंत्र दिवस पर शामिल होने में असमर्थता जताई है। उसके बाद मोदी जी द्वारा भेजा गया इन्विटेशन फ्रांस के राश्ट्रपती इमे साथ ही आपके ये भी बता दें कि कोविड के चलते 2021 और 2021 को गणतंत्र दिवस पर बतौर चीफ गेस्ट किसी को आमंत्रित नहीं किया गया था। जबकि 2023 में मिश्र के राश्ट्रपती अब्दुल फतेह अलसीसी मुख्य अतिथी के रूप में शामिल हुए थे। दोस्तों अब समझते हैं भारत के लिए फ्रान्स की इंपोर्टिंस क्या है, साथ ही कौन से समझगोते इस बार हो सकते हैं। भारत और फ्रान्स के रिष्टे वैसे तो काफी पुराने हैं, लेकिन फ्रान्स के साथ रण नीती संबंधों के शुरुआत कुछ समय पहले ही हुई है। आए दिन कोई न कोई विवाद खड़ा करने का प्रयास करते रहते हैं। लेकिन भारत और फ्रांस की जो आपसी समझ है वो अलग ही लेबल की दिखाई दे रही है। दोनों एक दूसरे को रणनीतिक और अन्य मुद्दों पर सपोर्ट करते आ रहे हैं। साथ ही फ्रांस ने भारत की 26 नेवल रफेल की बिड को सब्मिट कर दिया है। और यदि इस डील पर साइन हो जाते हैं तो ये तकरीबन 5000 करोड रुपए के डील हो सकती है। साथ ही जब फ्रांस के राष्ट्रपती Emmanuel Macro जब इंडिया आएगे तो और भी कई डील और समझोते हो सकते हैं। साथ ही फ्रांस और भारत के रिष्टों में और भी मिठास आएगी। तो दोस्तों आपको क्या लगता है क्या भारत को फ्रांस के साथ इसी तरह पूरे जोश के साथ नए समझोते करने चाहिए। अपनी राए कमेंट में जरूर बताएं। वीडियो को एक लाइक जरूर करें। साथ ही इसी तरह और भी इनफॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। क्योंकि आपके लिए केवल एक सेकंड का काम है लेकिन इससे हमारी काफी बड़ी मदद होती है।